हेलो व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम देखेंगे कक्षा नौवीं विज्ञान के अध्याय दो के महत्वपूर्ण वैकल्पिक प्रश्न उत्तर। इसके पहले हमने अध्याय एक के भी महत्वपूर्ण प्रश्न, जो वैकल्पिक प्रश्न वह तैयार कर लिए थे। चैनल की प्लेलिस्ट में दे रखा, आप आसानी से देख सकते हो। तो यहाँ प्रश्न है, सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए। तो इसमें पहला प्रश्न है, दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण कहलाता है। दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण कहलाता है। तो क्या कहलाता है? विलयन, यौगिक, विलायक या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ आएगा, उत्तर आएगा विलयन। दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण कहलाता है विलयन। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, विलयन का वह घटक जिसकी मात्रा दूसरे से अधिक होती है और जो दूसरे घटक को विलयन में मिलाता है उसे कहते हैं। तो उसे क्या कहते हैं? विलयन, विलायक, विलेय या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो विलयन का वह घटक जिसकी मात्रा दूसरे से अधिक होती है और जो दूसरे घटक को विलयन में मिलाता है उसे कहते हैं विलायक। इसके बाद अगला है, टिंचर आयोडीन के विलयन में विलेय है। टिंचर आयोडीन के विलयन में विलेय है। तो यहाँ ऑप्शन है अल्कोहल, आयोडीन, जल या उपरोक्त सभी। तो इसका उत्तर होगा आयोडीन। टिंचर आयोडीन के विलयन में विलय है आयोडीन। इसके बाद है सोडा जल विलयन में विलेय होता है। सोडा जल विलयन में विलय होता है। तो सोडा जल विलयन में विलय होता है एच ओ। इसके बाद है वायु एक मिलियन है। वायु एक विलयन है, ठीक है, वायु एक विलयन है। गैस में गैस का, गैस में द्रव का, द्रव का गैस में या द्रव का हवा में। तो इसका उत्तर आएगा गैस में गैस का। इसके बाद अगला प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इसमें पहला है विलयन एक मिश्रण है। विलयन एक मिश्रण है तो यहाँ आएगा समांगी। समांगी, विलयन एक समांगी मिश्रण है। इसके बाद है दो या दो से अधिक मिश्रणीय द्रवों में 25 केल्विन से कम अंतर है तो उनके मिश्रण को विधि द्वारा पृथक किया जा सकता है। तो इसे किस विधि से पृथक किया जा सकता है? तो यहाँ आएगा प्रभाजी आसवन। प्रभाजी आसवन विधि से पृथक किया जा सकता है। इसके बाद अगला है बर्फ, जल तथा जलवाष्प के गुण समान होते हैं। तो बर्फ, जल और जलवाष्प के रासायनिक गुण समान होते हैं, ठीक है, रासायनिक गुण समान होते हैं। इसके बाद चौथा है कोलाइडी विलयन द्वारा प्रकाश की किरणों का फैलना कहलाता है।
कोलाइडी विलयन द्वारा प्रकाश की किरणों का फैलना कहलाता है। तो यह कहलाता है टिंडल प्रभाव। टिंडल प्रभाव कहलाता है। इसके बाद अगला है पुष्प की पंखुड़ियों के निचोड़ से रंजक को पृथक करने की विधि प्रयुक्त होती है। तो रंजक को पृथक करने में कौन सी विधि प्रयुक्त होती है? तो यहाँ आएगा आसवन विधि। आसवन विधि प्रयुक्त होती है, हम लिखेंगे आसवन विधि। इसके बाद अगला है आसुत जल विधि से प्राप्त किया जाता है। ठीक है, छठा है आसुत जल विधि से प्राप्त किया जाता है। तो किस विधि से प्राप्त किया जाता है? तो यहाँ पे भी आएगा आसवन विधि से। आसवन विधि से प्राप्त किया जाता है। इसके बाद अगला है एक ही प्रकार के कणों से बनने वाले पदार्थ कहलाते हैं। एक ही प्रकार के कणों से बनने वाले पदार्थ शुद्ध पदार्थ कहलाते, तो यहाँ आएगा शुद्ध। इसके बाद है विलयन के इकाई आयतन में उपस्थित विलेय की मात्रा कहलाती है। विलयन के इकाई आयतन में उपस्थित विलेय की मात्रा मात्रा जो होती है वह सांद्रता कहलाती है। सांद्रता कहलाती है। इसके बाद है एक ही प्रकार के परमाणुओं से बने पदार्थ कहलाते हैं। तो एक ही प्रकार के परमाणुओं से बने पदार्थ तत्व कहलाते हैं। इसके बाद अगला है दूध एक विलयन है, तो दूध एक कोलाइडी विलयन है। कोलाइडी विलयन है। इसके बाद है फोम, रबर एवं स्पंज में परिक्षेपण माध्यम होता है। फोम, रबर एवं स्पंज में परिक्षेपण माध्यम ठोस होता है। यहाँ आएगा ठोस। इसके बाद है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया में परिक्षेपण माध्यम होता है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया में परिक्षेपण माध्यम द्रव होता है। इसके बाद अगला है टिंडल प्रभाव विलयन द्वारा प्रदर्शित गुण है। तो टिंडल प्रभाव जो है कोलाइड विलयन, कोलाई कोलाइडी, ठीक है, कोलाइडी विलयन द्वारा प्रदर्शित गुण है। इसके बाद अगला है दो घुलनशील द्रवों के मिश्रण विधि से पृथक किया जा सकता है। तो यदि दो घुलनशील द्रव है तो उनको यदि हमें पृथक करना है तो किस विधि से होंगे? तो यहाँ आएगा आसवन विधि। आसवन विधि से पृथक किया जा सकता है। इसके बाद है डाई के घटक रंगों को विधि से पृथक किया जा सकता है। तो डाई के जो घटक रंग है उन्हें क्रोमेटोग्राफी क्रोमेटोग्राफी विधि से पृथक किया जा सकता है। तो इस प्रकार रिक्त स्थान भरे जाएंगे। आप इन्हें एक या दो बार देख लोगे तो आपको यह याद रहेंगे। इसके बाद अगला प्रश्न है, सही जोड़ी मिलाइए। इसमें कॉलम ए और कॉलम बी है। कॉलम अ में है ब्रोमीन, जल, तन्यता, मिश्रण और कोलाइड। कॉलम बी में है अधातु, यौगिक, धातु, वायु और दूध। तो इसमें ब्रोमीन जो है यह अधातु है, जल जल जो है एक यौगिक है तो जल यौगिक है यहाँ पे, तन्यता यह धातु का गुण है, मिश्रण वायु एक मिश्रण है और कोलाइड जो है यह दूध दूध एक कोलाइड होता है। तो ये जोड़ी इस प्रकार से बनी हुई है और यदि इस तरह से आती तो आपको यहाँ पे इनको इस प्रकार मिलाना है। इसके बाद हम सत्य असत्य देखेंगे। तो इसमें पहला है विलयन की सांद्रता उसके इकाई आयतन या विलायक के इकाई द्रव्यमान में उपस्थित विलेय की मात्रा है। विलयन की सांद्रता उसके इकाई आयतन या विलायक के इकाई द्रव्यमान में उपस्थित विलेय की मात्रा है। तो यह कथन सत्य है। इसके बाद अगला है कोलाइड एक समांगी मिश्रण है, तो यह कथन असत्य है। इसके बाद है किसी भी स्रोत से प्राप्त होने वाले किसी एक पदार्थ के अभिलाक्षणिक गुण असमान होंगे, तो यहाँ पे कथन यह असत्य है। इसके बाद अगला है मिश्रण का निश्चित गलनांक होता है, तो यह कथन भी असत्य है क्योंकि मिश्रण का निश्चित निश्चित गलनांक नहीं होता है। इसके बाद अगला है निलंबन के कण फिल्टर पेपर से नहीं निकलते हैं, तो ये कथन सत्य है कि निलंबन के कण फिल्टर पेपर से नहीं निकलते हैं। तो इस प्रकार से हमने यह सत्य असत्य वाले भी प्रश्न कर लिए हैं और अध्याय दो के वैकल्पिक प्रश्न हमने तैयार कर लिए हैं। इसके बाद हम इस अध्याय के और अध्याय एक के दो दो नंबर के प्रश्नों की भी तैयारी करेंगे। विज्ञान के सभी अध्यायों के प्रश्नोत्तर चैनल के प्लेलिस्ट में बहुत ही आसान भाषा में आप आसानी से देखकर उन्हें अपनी कॉपी में लिख सकते हो और याद कर सकते हो। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा नौवीं विज्ञान की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।